प्रिय विद्यार्थियों, आज हम मंत्र कहानी और उसके कहानीकार प्रेमचंद के बारे में चर्चा प्रारंभ करेंगे। सबसे पहले इनमें हम प्रेमचंद जी के व्यक्तित्व और कृतित्व को जानेंगे और तत्पश्चात ये मंत्र कहानी है उसमें प्रेमचंद क्या कहना चाहते हैं, मानव की किन परिस्थितियों को हमारे सामने लाना चाहते हैं, वो स्पष्ट करना हम पसंद करेंगे। दोस्तों, हम जानते हैं कि प्रेमचंद जी का जन्म सन 1880 में हुआ था और आपका देहावसान 1936 ईस्वी में हो गया था। और जहाँ तक प्रेमचंद जी के जीवन का सवाल है, प्रेमचंद जी का जीवन बहुत कठिन परिस्थितियों में बीता था। आप उत्तर प्रदेश के जो लमही नामक एक ग्राम था, गांव था, उसमें आपका जन्म हुआ और अजायब मुंशी अजायब राम के घर में आप पैदा हुआ था। आपके पिता का नाम मुंशी अजायब राम था, जो कायस्थ थे और एक डाक खाने में बीस रुपए मासिक की नौकरी किया करते थे। अब देखिए, हालांकि बीस रुपए उस समय कोई बहुत ज़्यादा नहीं थे, लेकिन आप ये मान सकते हो कि कम भी नहीं हुआ करते थे। तो एक सामान्य परिवार में आप पैदा हुए, ऐसा हम कह सकते हैं। लेकिन परिवार की स्थितियां कुछ ऐसी बनी कि आपका जीवन कठिनाई से बीता, क्योंकि बचपन में ही आपकी माता का देहांत हो गया था। तो एक सौतेली माता का जो है आपको कष्ट झेलना पड़ा और उन्होंने इनके साथ कोई अच्छा व्यवहार भी नहीं किया। दूसरे शब्दों में, हम अच्छे शब्दों में बात करें तो हम कहते हैं कि उनका अनुशासन काफ़ी कठोर रहा। हो सकता है कि प्रेमचंद जी के जीवन में जो अनुशासन था वो इनकी उस विमाता का या सौतेली माता का ही व्यवहार का परिणाम रहा होगा। तो ये था इनकी, इससे एक चीज़ और स्पष्ट होती है कि इनकी माता पिताजी को दो विवाह करने पड़े थे और प्रेमचंद जी पर भी छोटी उम्र में ही जो है शादी का भार डाल दिया गया और विशेष परिस्थितिवश उनका वो विवाह भी लंबा नहीं चल पाया और पत्नी जो एक बार पीहर गई तो फिर वापस लौट करके नहीं आई। कारण कुछ भी हो सकता है, वो हम नहीं कह सकते कि वो कोई इसे ऐसा कारण रहा हो जिसके बारे में हम चर्चा करें, क्योंकि पारिवारिक विघटन एक ऐसी चीज़ होती है जिस पे अक्सर हम चर्चा करना प्रारंभ चर्चा करना हम पसंद नहीं करते। लेकिन इतनी कठिन परिस्थितियों के बावजूद भी प्रेमचंद जी की इच्छा शक्ति जो है वो बनी रही और उसका परिणाम ये हुआ कि आप पढ़ लिख करके कुछ बनने की कोशिश करते रहे। हालांकि पढ़ते समय भी आपने आर्थिक विपन्नता का जो है वो काफ़ी हद तक उसको सहन किया और नौकरी या पैसे कमाते हुए आपने पढ़ने की कोशिश जो है जारी रखी। और जहाँ तक पढ़ाई का सवाल है, आप जो है बारहवीं, दसवीं तक पढ़ लिए थे, उसके बाद क्वींस कॉलेज में गए तो वहाँ एक समस्या आ गई बीए करने में कि ऐच्छिक जो इन अंग्रेजी विषय था, यानी गणित जो विषय था, वो वहाँ ज़रूरी था। तो गणित में प्रेमचंद जी हमेशा ही कमज़ोर रहे थे। तो समस्या ये आ गई कि वो बीए नहीं कर पाए, लेकिन बाद में गणित विषय ऐच्छिक हो गया। ऐच्छिक होने के कारण इन्होंने बाद में बीए कर ली और उससे आपको नौकरी भी मिल गई। पाँच रुपए के आसपास की नौकरी मिली थी, जिसमें से या कमाते थे, उसमें से आप दो तीन रुपए घर भेज देते थे दो रुपए खुद खर्च करते थे और तीन रुपए घर भेज दिया करते थे। आगे जा कर के इनको अठारह बीस रुपए की नौकरी मिल गई थी, अध्यापक की नौकरी मिल गई थी और बाद में हालाँकि ये शिक्षा अधिकारी भी बन गए थे, जिसको इंस्पेक्टर नाम से उस समय जाना जाता था। लेकिन उसी समय गांधी जी का आंदोलन, असहयोग आंदोलन शुरू हुआ और उस आंदोलन में आप या उस आंदोलन के प्रभाव के वशीभूत होकर के आपने उस सरकारी नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया। और इसके बाद चूँकि लेखक तो अच्छे थे ही, तो फिल्मों में भी आपकी मांग थी, तो कुछ दिनों के लिए आप फिल्मों में गए, लेकिन फिल्मों की परिस्थितियों के अनुकूल अपने आप को न पा करके वो वापस वहाँ से आ गए। और वापस आकर के आपने जागरण और हंस नामक जो पत्रिकाएँ थी उनका संपादन प्रारंभ किया और लंबे समय तक इनका संपादन कार्य करते रहे। अर्थात ये मान लीजिए कि जीवन पर्यंत अर्थात जब तक ये जिंदा रहे तब तक ये पत्रिका ये प्रकाशित करते रहे थे। और इस तरह से इस दरिद्रता से जूझते हुए 1936 में बीमारी में रहते हुए ही आपका देहांत हो गया। लेकिन एक विशेषता आपकी हमेशा विद्यमान रही कि वो स्वयं को जीते जी मजदूर मानते रहे, इसलिए मरते दम तक लेखन का कार्य आपका जारी रहा था। और इसका ये परिणाम हमारे सामने आता है कि इनका अंतिम उपन्यास जो मंगलसूत्र रहा था वो अधूरा ही रह गया था। अर्थात तो मरते दम तक आप लेखन का कार्य करते रहे थे। और इनका मानना था कि जब तक मैं काम नहीं करूँगा मुझे भोजन करने का अधिकार नहीं है, तो वो इनके कार्यशैली से झलकता है। तो इससे एक पता लगता है कि ये जीवन शैली में भी बड़े सादे थे। इनके जीवन में ऐश्वर्य ने या हम कहते हैं कि जिसको हम कहते हैं कि अयासियों के कोई विषय वस्तु इनके जीवन में कभी नहीं आए। और अहंकार आपके जीवन में न कभी था, न कभी रहा। और जीवन की सभी कटुताएँ, जो कठिनाइयाँ आई, उनको बड़े प्रसन्न चित्त रहते हुए आपने सहन किया, देखा। और ये जो इनकी सहन शक्ति थी वो इनके साहित्य में भी दिखाई दे जाती है। देशभक्ति इनकी दिखाई दे जाती है। दूसरे जो विभिन्न वर्ग थे उन वर्गों के बीच में जो समन्वय के भाव हैं वो भी आपके साहित्य में दिखाई दे जाते हैं। तो आपके भीतर और बाहर दोनों में, अर्थात साहित्य अर्थात कथनी और करनी में, जीवन जीने में और जो साहित्य आपने रचा उसमें आपको कहीं कोई अंतर दिखाई नहीं देता है। इसीलिए प्रेमचंद जो हैं एक इतने महान साहित्यकार हो पाए कि हिंदी जगत को अपनी इन साहित्यिक रचनाओं के कारण, अर्थात कहानियों और विशेष तौर पर उपन्यासों के कारण हिंदी साहित्य का विश्व में जहाँ कहीं स्थान कोई नाम लेवा नहीं होता था, हिंदी साहित्य विश्व के सर्वोच्च साहित्यों की श्रेणी में शामिल हो गया था। अब है कि आप के कृतित्व पर क्या विचार किया जाए, तो हम कह सकते हैं कि प्रेमचंद जी ने प्रमुखतः तो कहानी लिखी और उपन्यास लिखे, इसलिए इनको उपन्यास सम्राट के नाम से भी संबोधित किया जाता है और वो निर्विवाद है। और कहानी की या उपन्यास की चर्चा होती है तो इनके समकालीन जो साहित्यकार हुए और उनमें से विशेष तौर पर जयशंकर प्रसाद, तो जयशंकर प्रसाद ने भी कहानियाँ खूब लिखी थी। लेकिन जब कहानी में पहले नंबर के व्यक्ति को, कहानीकार को चुनने का सवाल आता है तो प्रेमचंद जी ऊपर रहते हैं सभी लोगों के द्वारा। ये नहीं कि कोई कुछ व्यक्ति पसंद पसंद किया हो, ऊपर रखा हो, नहीं। कारण था कि उस समय के समाज में जो कहानियाँ लिखी जा रही थी वो उच्च वर्ग की कहानियाँ हुआ करती थी अधिकांश, या राजा रानियों की कहानियाँ हुआ करती थी, या जमींदारों की कहानियाँ हुआ करती थी, जो आम जीवन से कहीं जुड़ी नहीं होती थी। उसमें आम व्यक्ति उसकी समस्याएँ कहीं जुड़ी नहीं होती थी। लेकिन प्रेमचंद जी ने इनको अपने साहित्य में स्थान दिया, जो कि उस समय भारतीय साहित्य में कहीं भी हमको देखने को नहीं मिलता है। हम कह सकते हैं जब साहित्य की रचना की बात करते हैं, इन्होंने कहानियाँ लगभग 300 के आसपास लिखी और उपन्यास अलग-अलग लोगों द्वारा अलग-अलग माने गए हैं, लेकिन कुल मिला के चाहे वो अनुवादित मान लीजिए या किसी भी तरह से मान लीजिए या उर्दू में लिखे गए उपन्यासों को मान लीजिए, कुल 15 मानी जाती है। और वैसे लगभग 11-12 उपन्यास मानते हैं जो कि प्रसिद्ध हुए इनके। आपका जो लेखन का जीवन था वो उसको हम प्रेमचंद काल को हम तीन हिस्सों में बांट सकते हैं।
जो इनकी कहानियों के स्तर को भी बताते हैं। उपन्यास तो साथ साथ चलते ही रहे, कहानियाँ भी चलती रही। तो कहानियों का जहाँ तक सवाल है, इनकी कहानियों के लेखन को हम तीन काल में बांट सकते हैं। जो 1900 पहले तो 1916 से 1920 तक का, फिर 1920 से 1930 तक का, और फिर 1930 से 1936 तक का। तो इन कहानियों की भी अपनी जब प्रारंभिक कहानियाँ थी जो 1920 तक की थी, हम देखते हैं इनमें इनमें थोड़ी सी परिपक्वता का अभाव दिखाई देता है और आदर्शवाद इसमें बहुत ज़्यादा दिखता है। यथार्थ इनमें कच्चापन दिखाई देता था, यथार्थ इसमें पूरी तरह उभर करके सामने नहीं आता था। कहानियों के कथानक लंबे और इतिवृत्तात्मक हमको काफ़ी अधिक मात्रा में पाए गए थे। इस समय की कहानियों में भी हम बलिदान है, आत्माराम है, बूढ़ी काकी है, इनको शामिल इसमें कर सकते हैं। फिर 1920 से 30 तक में इनकी कहानियों में सुधार हुआ, यथार्थ के निकट आए, अर्थात यथार्थ और कल्पना का या आदर्श का थोड़ा सा समन्वय करते हुए आप यहाँ दिखाई देते हैं। और एक बात और है कि हर कहानी के अंत में आप एक वाक्य या दो वाक्य लिखना पसंद करते थे इस समय, तो वो यहाँ हमको दिखाई दे जाता है। इन इस समय की कहानियों में हम परीक्षा, आप बीती, सवा सेर गेहूँ इत्यादि का नाम प्रमुख रूप से ले सकते हैं। 1930 से 36 तक का काल इनकी कहानियों का सर्वश्रेष्ठ काल हम कह सकते हैं। उस इस समय इनकी जो कमियां थी, जैसे कहानियों में जो इतिवृत्तात्मकता थी वो समाप्त हो गई थी, यथार्थवाद इनकी कहानियों में आ गया था, समाज की जो विकृतियां थी वो पूरी तरह से निखर करके उभर करके इनकी कहानियों में आती थी और उनको दूर करने का प्रयास भी लेखक द्वारा इनमें दिखाई देता है। <clears throat> इन कहानियों में एक सूत्रता है, पात्रों की संख्या कम हो गई है, जैसे पूस की रात है, ये कहानी इस युग की कहानी हम कह सकते हैं। तो इस तरह से हम कहानियों के क्षेत्र में देखते हैं कि तीन समय जो है घटक माने जा सकते हैं। इसके अलावा आपने इनकी कहानियों के संग्रह जो है, जो आप कह सकते हैं कि शुरू में इनके जो संग्रह जो है, सप्त सरोज, नवनिधि, प्रेम पच्चीसी, प्रेम द्वादशी, प्रेम तीर्थ, प्रेम चतुर्थी, प्रेम पीयूष, प्रेम सुमन, पंच प्रसून, पंच प्रसून, कफन, प्रेम प्रतिमा, प्रेरणा, प्रेम प्रमोद इत्यादि और प्रेम सरोवर इत्यादि एकांकी संग्रहों में हमको मिलती है। और बाद में ये सभी कहानियाँ मानसरोवर नाम से एक जो चला था संग्रह उसमें छपी, जो आठ खंडों में छपा। आज भी ये आठ खंडों में छप करके हमारे सामने आता है।
और एक चीज़ हम जानते हैं कि आपका बच मूल नाम धनपत राय था और जब शुरुआत आपने लेखन की की थी तो वो नवाब राय के नाम से की थी और उर्दू में ही लिखते थे। लेकिन बाद में इनके साहित्य पर रोक लगने के कारण आपने उर्दू में नवाब राम, नवाब राय के नाम से लिखना बंद कर दिया और हिंदी में प्रेमचंद के नाम से आपने लेखन प्रारंभ कर दिया। तो हिंदी के लिए ये चीज़ एक अच्छा वाकया साबित हुई कि प्रेमचंद जी पर रोक लगी उर्दू में लिखने पर और उससे वो हिंदी की तरफ आ गए। और वो प्रभाव हम इनके साहित्य पर भी देखते हैं कि जहाँ कहीं भी आवश्यक उनको दिखाई दिया, उर्दू के शब्दों का प्रयोग आप करते हुए काफ़ी दिखाई दे जाते हैं। और आपके उपन्यासों में प्रमुखतः हम कह सकते हैं कि वरदान है, प्रतिज्ञा है, सेवा सदन है, प्रेमाश्रय है, कर्म भूमि है, निर्मला है, रंगभूमि है, कायाकल्प है, गबन है और सबसे अंतिम जो पूर्ण उपन्यास गोदान, और जिसको कि हम कह सकते हैं कि सबसे बेहतरीन उपन्यास प्रेमचंद जी का भी, हिंदी साहित्य का भी, भारत का भी और विश्व का भी जो सर्वश्रेष्ठ रचना उपन्यास के रूप में होती है वो गोदान हमको प्राप्त हुई। और मंगलसूत्र जो 1936 में लिख रहे थे उसको लिखते लिखते ही आपका देहावसान हो गया, वो अधूरा रह गया। और ऐसा माना जाता है कि प्रेमचंद जी के एक पुत्र ने इस उपन्यास को पूर्ण किया। हालांकि गोदान भी 1936 में ही आपने लिखा था, गबन 1931 में लिखा था, कर्मभूमि 1922 में, निर्मला 1923 में, इस तरह से, और वरदान जो है 1902 में लिखा, ऐसा माना जाता है। तो इस तरह से प्रेमचंद जी का जो है व्यक्तित्व और कृतित्व हमको यहाँ प्राप्त होता है। इसके साथ साथ प्रेमचंद जी के उपन्यास ही नहीं बल्कि इनके कुछ बाल साहित्यिक रचनाएं भी हमको मिलती है। इनके कुछ निबंध भी प्रेमचंद कुछ विचार नाम से जो संग्रह है उसमें आपको प्राप्त हो जाते हैं। मूलतः वो निबंध नहीं थे बल्कि आपके व्याख्यान थे जिन्हें कि निबंधों के रूप में संकलित किया गया है। इसके अलावा इन्होंने कुछ नाटक भी लिखे थे, हालांकि वो नाटक कोई इतने प्रसिद्ध नहीं हुए। प्रेमचंद जैसा कहानी और उपन्यासों में इनके व्यक्तित्व का निखार उभर करके आया था, वैसा नाटकों में आपका नहीं आया, क्योंकि नाटक इनका क्षेत्र नहीं था। लेकिन खास बात यह थी कि इतने गंभीर व्यक्तित्व के मालिक होते हुए भी बच्चों के लिए बाल साहित्य की रचना करना, मैं यह मानता हूँ कि प्रेमचंद जैसे व्यक्तित्व के लिए बहुत ही एक प्रशंसनीय बात मेरी नज़रों में रही है। इसी के साथ प्रेमचंद जी के परिचय को हम आज यहीं समाप्त करते हैं। कल हम कहानी मंत्र पर चर्चा करेंगे। जय हिंद, जय भारत।